ब्रेक के बाद स्वागत है आपका और अब मूक बधिर समाचार। भारत में रिकॉर्ड स्तर पर कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है। देश में कुल संक्रमितों की संख्या 21 लाख के पार पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में अब तक इक्कीस लाख तिरपन हजार ग्यारह लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। इनमें से तैतालीस हजार तीन सौ उनासी लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि चौदह लाख अस्सी हजार आठ सौ चौरासी लोग ठीक भी हुए हैं। पिछले 24 घंटों में coronavirus के चौसठ हजार तीन सौ निन्यानवे नए मामले सामने आए और आठ सौ इकसठ की मौत हुई है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज एक बड़ी घोषणा की है। आत्मनिर्भर भारत के तहत सरकार ने 101 से ज्यादा आइटम्स पर आयात एम्बार्गो लगाने का ऐलान किया है। रक्षा मंत्रालय ने 101 आइटम्स की एक लिस्ट तैयार की है, जिनके आयात पर प्रतिबंध होगा। ये रक्षा में आत्मनिर्भरता की दिशा में एक बड़ा कदम है। साथ ही लद्दाख में चीन के साथ सीमा तनाव के बीच रक्षा मंत्री का यह ऐलान काफी अहम है। आपको बता दें कि अगले छह सालों से सात, छह से सात सालों में घरेलू इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए चार लाख करोड़ का ऑर्डर दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि कोष के तहत एक लाख करोड़ की वित्त पोषण सुविधा की शुरुआत की है। ये कोष कृषि उद्यमियों, स्टार्टअप्स, कृषि क्षेत्र की कंपनियों और कटाई बाद फसल प्रबंधन में किसान समूहों की मदद के लिए बनाया गया है। साथ ही मोदी ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत आठ दशमलव पांच पांच करोड़ से अधिक किसानों को सत्रह हजार सौ करोड़ रुपए की छठी किस्त जारी की है। इस मौके पर पीएम ने कहा, एक देश एक मंडी के जिस मिशन को लेकर बीते सात साल से काम चल रहा था वो अब पूरा हो रहा है। और आज बसपा सुप्रीमो मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर खुद को ब्राह्मणों का हितैषी बता दिया और सपा पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर पार्टी को भगवान परशुराम की मूर्ति लगवानी ही थी तो अपनी सरकार में क्यों नहीं लगवाई। अब चुनाव नजदीक आने पर सपा ब्राह्मणों की हितैषी क्यों बन रही है। यही नहीं, उन्होंने यूपी में बदले जगहों के नामों पर भी सपा पर आरोप लगाते हुए कहा कि उनकी सरकार लौटते ही बसपा सभी जगहों के नाम फिर से बदल देगी। साथ ही मायावती ने उनकी सरकार लौटने पर भव्य परशुराम की प्रतिमा बनवाने की बात कही है। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। आप देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।